Hello everyone, welcome back to the channel Shitesh Commerce Tutorial. Friends, ये आपके humanresourcemanagement 1stpaper का सेकंड लेक्चर है, जिसमें आपको 25 मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यू क्वेश्चन बताऊंगा। तो चलिए फ्रेंड्स देख लेते हैं, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन कॉल पे सेलेक्ट कर लीजिएगा और अपने दोस्तों को शेयर भी कर दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 26 है आपका, the meaning of the acronym HRM is, कह रहा है संक्षिप्त नाम एचआरएम का अर्थ है। यहां पर सी वाला ऑप्शन सही होगा, humanresourcemanagement यानी मानव संसाधन प्रबंध प्रबंधन। क्वेश्चन नंबर 27 है, एचआरएम इज, कह रहा है एचआरएम है, यहां पर ए वाला ऑप्शन सही होगा, स्टाफ फंक्शन, एक स्टाफ कार्य करता है। क्वेश्चन नंबर 28 है, all aspects of the merger needs, कह रहा है विलय के सभी पहलुओं की आवश्यकता है। यहां पर आपका डी वाला ऑप्शन सही होगा, मैनेजिंग यानी प्रबंध। क्वेश्चन नंबर 29 है, कमिटमेंट स्ट्रेटजी is inherently, कह रहा है प्रतिबद्धता रणनीति स्वाभाविक रूप से है। यहां पर आपका बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, लॉन्ग टर्म यानी दीर्घकालिक। क्वेश्चन नंबर आपका 30 है, HR professionals has to be skilled in the art of, कह रहा है मानव संसाधन पेशेवरों को किस कला में कुशल होना चाहिए। यहां पर आपका ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, क्लेरिफाइंग यानी स्पष्ट करना। क्वेश्चन नंबर 31 है, strategic thinking is a process, कह रहा है रणनीतिक सोच एक प्रक्रिया है। यहां पर सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, कंटिन्यूअस यानी सतत। क्वेश्चन नंबर 32 है, can be promoted for the top level job, कह रहा है को शीर्ष स्तर की नौकरी के लिए पदोन्नत किया जा सकता है। यहां पर आपका जो सही ऑप्शन होगा वो होगा ए, पोटेंशियल एम्प्लॉइज यानी संभावित कर्मचारी। क्वेश्चन नंबर आपका 33 है, employ training requires to meet, कर्मचारी प्रशिक्षण को पूरा करने की आवश्यकता है। यहां पर डी वाला ऑप्शन सही होगा, जॉब इनरिचमेंट यानी नौकरी संवर्धन। क्वेश्चन नंबर 34 है, what is harmonious relationship at work place, करें कार्यस्थल पर सौहार्दपूर्ण संबंध क्या है। यहां पर आपका ए वाला ऑप्शन दिया हुआ है, फ्रेंडली इन नेचर यानी स्वभाव से मिलनसार, बी है प्लीजिंग एंड कंसिस्टेंट यानी सुखदाय और सुगंध सुसंगत, सी आपका कॉर्डियल एंड अवेलेबल यानी सौहार्दपूर्ण और उपलब्ध, और डी है ऑल ऑफ the above यानी उपरोक्त सभी। तो डी वाला यहाँ पर ऑप्शन सही होगा। क्वेश्चन नंबर 35 है, sending employees for higher studies, कह कर्मचारियों को उच्च अध्ययन हेतु भेजा जा, भेजना। यहां पर आपका डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, लर्निंग एंड डेवलपमेंट यानी सीखना और विकास।
क्वेश्चन नंबर 36 है, the actual achievement compared with the objective of the job is, करें कार्य के उद्देश्यों की तुलना में वास्तविक उपलब्धियां हैं। यहां पर ए वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, जॉब परफॉर्मेंस यानी कार्य प्रदर्शन। क्वेश्चन नंबर 37 है, job evaluation, job evaluation is based on the, यहां पर आपका कह रहा है कि कार्य मूल्यांकन निम्न पर आधारित है। ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा आपका, complexity of the job to perform, कह रहा है निष्पादित किए जाने वाले कार्य की जटिलता। क्वेश्चन नंबर 38 है आपका, which of the following is a benefit of employee training, कह रहा है कर्मचारी प्रशिक्षण का निम्नलिखित में से कौन सा लाभ है। यहां पर बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, helps people identify with organisational goals, कह रहा है लोगों को संगठनात्मक लक्ष्यों की पहचान करने में मदद करता है। क्वेश्चन नंबर 39 है, which performance appraisal methods consumes a lot of time, कह रहा है कौन सी प्रदर्शन मूल्यांकन पद्धति में बहुत अधिक समय लगता है। यहां पर आपका बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, रेटिंग स्केल्स। क्वेश्चन नंबर आपका 40 है, is a performance measure of both efficiency and effectiveness, कह रहा है दक्षता और प्रभावशीलता दोनों का एक प्रदर्शन माप है। यहां पर आपका सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, एम्प्लॉय प्रोडक्टिविटी यानी कर्मचारी उत्पादकता। क्वेश्चन नंबर 41 है, which of the following is a method used in group और ऑर्गेनाइजेशनल ट्रेनिंग नीड्स असेसमेंट, कह रहा है समूह या संगठनात्मक प्रशिक्षण आवश्यकताओं के मूल्यांकन में निम्नलिखित में से कौन सी विधि का उपयोग किया जाता है। यहां पर आपका डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, क्वेश्चनायर्स यानी प्रश्नावली। क्वेश्चन नंबर 42 है, which of this is a hindrance to effective training, कह रहा है इनमें से कौन प्रभावी प्रशिक्षण में बाधक है। यहां पर आपका बी वाला ऑप्शन सही होगा, aggregate spending on training is inadequate, कह रहा है प्रशिक्षण पर कुल व्यय अपर्याप्त है, यानी बी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 43 है, which of the forecasting techniques is the fastest, कह रहा है कौन सी पूर्वानुमान तकनीक सबसे तेज है। यहां पर आपका सी वाला ऑप्शन सही होगा, रेशियो ट्रेंड एनालिसिस यानी अनुपात प्रवृत्ति विश्लेषण।
क्वेश्चन नंबर 44 है, what techniques are used while analysing the internal supply. आंतरिक आपूर्ति का विश्लेषण करते समय किन तकनीकों का उपयोग किया जाता है? ए ऑप्शन आपका इनफ्लोज एंड आउटफ्लोज, बी है टर्नओवर रेट, सी है conditions of work and, uh, absenteeism, करें काम की स्थितियों और अनुपस्थिति, डी है आपका ऑल ऑफ दिस यानी ये सभी। तो यहाँ पर डी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, all of this. Question number 45 है आपका, which of this is one of the seven criteria for assessing performance. करें प्रदर्शन का आकलन करने के लिए इनमें से कौन सा सात मानदंडों में से एक है? ए ऑप्शन आपका यहाँ पर दिया हुआ है कम्युनिटी सर्विस यानी सामुदायिक सेवा, बी है इंटरपर्सनल कॉन्टैक्ट यानी पारस्परिक संपर्क, सी आपका नीड फॉर सुपरविजन यानी पर्यवेक्षण की आवश्यकता, डी है ऑल ऑफ the above यानी उपरोक्त सभी। यहाँ पर डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ऑल ऑफ दिस यानी ये सभी। क्वेश्चन नंबर 46 है, ट्रेनिंग इंक्रीजेस द एम्प्लॉइज, कह रहा प्रशिक्षण से कर्मचारियों में वृद्धि होती है। ए मार्केट वैल्यू यानी बाजार मूल्य, बी है आपका अर्निंग पावर यानी शक्ति अर्जन करना, सी आपका जॉब सिक्योरिटी यानी नौकरी की सुरक्षा, डी है ऑल ऑफ दिस यानी ये सभी। यहां पर आपका बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, शक्ति अर्जित करना यानी earning powers. Question number 47 है, which of this is an of the job training method. कह रहा है इनमें से कौन सी एक ऑफ द जॉब प्रशिक्षण पद्धति है। यहां पर आपका जो सही ऑप्शन होगा फ्रेंड्स वो होगा सी, ओरिएंटेशन ट्रेनिंग यानी अभि-, अभिविन्यास प्रशिक्षण। क्वेश्चन नंबर 48 है, how does training and development offer competitive advantage to an organisation. कह रहा प्रशिक्षण और विकास किसी संगठन को प्रतिस्पर्धात्मक लाभ कैसे प्रदान करता है। यहां पर आपका ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, रिमूविंग परफॉर्मेंस डिसेंसीज यानी प्रदर्शन शालीनता को हटाना, आपका ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 49 है, what are the prerequisite for successful human resource planning. कह रहा सफल मानव संसाधन नियोजन के लिए पूर्व आवश्यकताएं क्या है। यहां पर आपका ए ऑप्शन दिया हुआ है बैकिंग ऑफ टॉप मैनेजमेंट यानी शीर्ष प्रबंधन का समर्थन, बी है personal records must be complete यानी व्यक्तिगत रिकॉर्ड पूर्ण होने के लिए, सी है techniques of planning should be the best, कह रहा है नियोजन की तकनीक सर्वोत्तम होनी चाहिए, डी कह रहा है ऑल ऑफ दिस यानी ये सभी। तो यहाँ पर डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ऑल ऑफ दिस ये सभी। क्वेश्चन नंबर 50 है, performance development plan is set for the employees by his immediate boss. कह रहा है कर्मचारी के लिए प्रदर्शन विकास योजना उसके निकटतम बॉस द्वारा निर्धारित की जाती है। यहां पर सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, इमीडिएट बॉस यानी तत्काल बॉस, सी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। तो फ्रेंड्स आपका क्वेश्चन यहीं पे समाप्त होता है, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ और नए क्वेश्चन के साथ। Thank you friends.